नमस्कार साथियों, मैं अनमोल माटा आप सभी का स्वागत करती हूँ Crazy GkTrick के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे। उम्मीद करती हूँ आप सभी शानदार होंगे। हम Vocabulary सीरीज़ का लेक्चर नंबर 15 करने कवर करने वाले students. As you all know हमारी Vocabulary सीरीज़ चल रही है। इससे पहले हम लोग 14 सेशंस आपके लिए ला चुके हैं और हर हर सेशन में हम लोग 5 थीम्स डिस्कस करते हैं और हर थीम में कम से कम 10 से 15 वर्ड्स हम डिस्कस करते हैं। That means अगर मैं अभी तक बता दूं तो हम कम से कम 700 से 800 के बीच वर्ड्स कवर कर चुके हैं, जो कि खुद में ही बहुत बड़ा नंबर है। सारे वर्ड्स को हम देखते हैं, उनका हिंदी मतलब समझते हैं और साथ ही साथ एग्जाम्पल्स भी देखते हैं। और तो कुछ वर्ड्स ऐसे रहते हैं जिनका एग्जाम्पल्स मैं इंक्लूड नहीं कर पाती हूँ because session फिर बहुत लंबा चला जाता है। तो उसके लिए मैं आप सभी को रेफर करूँगी कि भाई आप लोग ना पीडीएफ ज़रूर से डाउनलोड कर लिया करो, है ना। पीडीएफ आपको कहाँ मिलेगी, तो पीडीएफ आपको मिलेगी रूट एप्लीकेशन पे या तो Crazy GkTrick की एप्लीकेशन पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। इस पीडीएफ पे स्पेशल होता क्या है, आपको हर वर्ड के कम से कम दो दो सेंटेंसेस गिवन रहते हैं। As you all know students, आजकल एग्जामिनर क्या कर रहा है, काफ़ी सारे क्लोज क्लोज ऑप्शन देता है। अगर मैं एंटोनिम सिनोनिम्स की भी बात करूं या क्लोज टेस्ट की बात करूं तो वहाँ पे क्या होता है, चार ऑप्शंस में से स्टूडेंट्स एलिमिनेट नहीं कर पाते। उन्हें लगता है कि यार सारे आंसर ही तो सही लग रहे हैं। क्यों? क्योंकि सारे ऑप्शंस खुद में बहुत ज़्यादा क्लोज होते हैं। आपकी इसी प्रॉब्लम को सॉर्ट करने के लिए हम आपको सेंटेंसेस के थ्रू Vocabulary समझा रहे हैं ताकि आपके माइंड में लॉन्ग टाइम के लिए सारे वर्ड्स याद हो जाए और ड्यूरिंग द एग्जामिनेशन आपके माइंड में कोई भी कंफ्यूजन ना रहे। तो इसलिए आप लोग पीडीएफ जरूर से रेफर की करा करो। और सेकेंडली वीडियो हम लोग स्टार्ट करेंगे अगेन। आज की थीम, आज भी हम 5 थीम डिस्कस करने वाले हैं। बहुत ही शानदार और इंटरेस्टिंग थीम होने वाली है आज की। तो सभी लोग सेशन को आखिरी तक ज़रूर देखना और प्लीज़ यार बहुत मेहनत लगती है आप लोगों के लिए कंटेंट बनाने में, एक एक चीज़ समझने में, रिसर्च करने में। तो यार एक बार सभी लोग लाइक ज़रूर करके जाया करो। आप लोग लाइक नहीं करते हो हमें बड़ा बुरा लगता है जी। तो लाइक तो आप सभी को करके जाना और साथ ही साथ आप लोग से ये भी गुजारिश रहेगी कि आप लोग कमेंट करके बताइए कि अपकमिंग सेशन में आप लोग क्या चाहते हैं। क्या आप ग्रामर से रिलेटेड चाहते हैं मैं कोई टॉपिक लेकर आऊँ या anything whichever in your mind you can comment. ठीक है, आप मुझे कमेंट करके बताइए, मैं आपके कमेंट रीड करती हूँ और जो भी मुझे चीज़ लगेगी मैं बिल्कुल आगे इम्प्रूव करूँगी। राइट डियर स्टूडेंट्स, सो सेशन स्टार्ट करते हैं और देखते हैं आज की फर्स्ट थीम हमारी क्या है। ब्लंडर। जीवन में सबसे ब्लंडर होता है, है ना। ब्लंडर मतलब होता है कोई गलती, है ना। अब ब्लंडर अलग अलग तरीके के होते हैं, अलग अलग तरीके की गलतियां होती है जो इंसान करता है। कभी वो इंसान ब्लास्फेमी कर लेता है। अब बोलो ब्लास्फेमी का मतलब क्या होता है, तो याद रखिए भैया ब्लास्फेमी का मतलब होता है ईश्वर निंदा। इसे हिंदी में आप लोग लिख लेना ईश्वर निंदा। जैसे कि ये वाला जो वर्ड है ना, ये कई बार हमें हिंदू न्यूज़पेपर में देखने को मिला होता है। जैसे कभी मुस्लिम कम्युनिटी के लोग हिंदी कम्युनिटी के ऊपर कुछ ब्लास्फेमी कर लेते हैं, उनके रिलीजन के अपोज में कुछ बोल देते हैं, जो कि बहुत ही गलत चीज़ होती है।
We should respect all religion, चाहे आप किसी भी धर्म के हो, हर धर्म की इज्जत करना हमारा फ़र्ज़ है। नेक्स्ट वर्ड है प्रोफेन। प्रोफेन का वर्ड अगेन मतलब होता है किसी चीज़ को अशुद्ध करना। क्या करना भैया? अशुद्ध करना। अगेन ये आप यूज़ कर सकते हो जब आप किसी पर्सन की डिसरिस्पेक्ट कर रहे हो या किसी भी हॉली चीज़ या सेक्रेड थिंग की डिसरिस्पेक्ट करते हो, उसके लिए ये प्रोफेन वर्ड हम यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है इम्पाइटी। पाइटी का मतलब होता है शुद्ध और इम्पाइटी का मतलब होता है अशुद्ध। अगेन सेम चीज़, मतलब अपवित्रता या फिर किसी भी सेक्रेड या फिर होली चीज़ का जब आप अपमान करते हो उसे हम कहते हैं। Sacrilege, again very very important word, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। सैक्रिलेज का मतलब भी वही होता है जब आप किसी भी पायस या पवित्र चीज़ का अपमान करते हैं। डेसिक्रेट, इसका मतलब वही सेम, किसी भी चीज़ का डिसरिस्पेक्ट करना। ऑलराइट, नेक्स्ट क्या है? स्टील इन स्मॉल अमाउंट। जब आप किसी चीज़ की चोरी करते हो छोटे छोटे अमाउंट में तो उससे रिलेटेड कुछ वर्ड है। जैसे फर्स्ट वर्ड है फिल्च। फिल्च का मतलब होता है किसी चीज़ को चुपचाप से चुरा लेना ताकि कोई आपको नोटिस ना करे। नेक्स्ट है पोलोइन। पोलोइन का मतलब क्या होता है भैया? अगेन इसका मतलब, मतलब भी वही होता है चोरी करना। क्या करना होता है भैया? चोरी करना। That means again वही चुपचाप तरीके से ताकि आपको कोई नोटिस ना कर पाए। पिल्फर, पिल्फर मतलब होता है छोटी छोटी क्वांटिटी में चोरी करना। ऑलराइट, वो वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये एग्जाम में कई बार वर्ड पूछा गया है पिल्फर, तो आप लोगों को याद रखना है ये सारे वर्ड्स। उसके अलावा भी कुछ रिलेटिव वर्ड्स हैं, जैसे रसल है, स्टीलिंग ऑफ कैटल। जब आप पूरी की पूरी कैटल को क्या कर लो, स्टील कर लो। आप सभी को पता है हाँ, जैसे कैटल से बहुत बड़ा बेनिफिट होता है जो भी उनका ओनर रहता है। तो कुछ लोग रात को सोते समय, उनके मालिक के सोते समय रसल कर लेते हैं। रसल मतलब क्या होता है, उनकी पूरी की पूरी कैटल्स को चुरा लेते हैं। ये वर्ड भी एग्जाम में कई बार आया है, एम्बेजलमेंट और डिफेल्केशन दोनों ही सेम वर्ड्स है। इन दोनों का मतलब होता है स्टीलिंग ऑफ फंड्स या चीटिंग विद फ्रेंड्स। मतलब जब आप धोखेबाजी करते हो, पैसों का हेर हेर फेर कर लेते हो, जैसे आपने हेरा फेरी मूवी में देखा भी होगा, है ना, तो वो लोग क्या करते हैं, एम्बेजलमेंट करते हैं। Very very important word for your examination. आगे बढ़ते हैं, एग्जाम्पल देख लेते हैं। His behaviour was profane in religious places. The act of desecrating a cemetery is both illegal and deeply disrespectful. Cemetery आप सभी को पता है, जहाँ पर क्रिश्चियन लोग डेड बॉडीज को बर्न अंदर दफनाते हैं, उसे हम कहते हैं सिमेट्री। नेक्स्ट थीम आप लोगों की क्या है भैया? मिस्ट्री या फिर पजल। नेक्स्ट थीम आपकी मिस्ट्री और पजल से रिलेटेड है, तो आप लोग बताइए सबसे पहले कमेंट में मुझे लिखकर मिस्ट्री और पजल से रिलेटेड कौन कौन से वर्ड्स आपके माइंड में आते हैं। हिंदी में हम इसे कहते हैं रहस्यमय या फिर पहेली। ऑलराइट, अब देखो फर्स्ट वर्ड इधर लिखा है रीबस। रीबस का मतलब लिखा है पिक्चर पजल। अब आप कंफ्यूज हो गए मैडम इसका मतलब क्या होता है, तो रीबस का मतलब आपको बता देते हैं, जैसे न्यूज़पेपर की कटिंग्स में आपने देखा होगा कभी कभी पहेली आ जाती है, है ना, जैसे आपको कोई पिक्चर बना के दे देंगे, फिर कुछ प्लस करके वापस पिक्चर बना के दे देंगे और आपको बोलेंगे बताओ इसका मतलब क्या है ना। That means picture के थ्रू वो आपसे किसी भी मूवी या किसी भी चीज़ का नाम पूछना चाह रहे हैं, तो उसे हम कहते हैं रिबस। ये क्या है आपकी पिक्चर पजल है।
ऑलराइट, नेक्स्ट है एम्बिगुअस और equivocal, very very important words. इन दोनों का, इन दोनों वर्ड्स को कम से कम दस-दस बार एग्जाम्स में देखा गया है। एसएससी की कोई भी एग्जाम की बात कर लो, C G L, C H S L, M T S, सारी एग्जाम में इन वर्ड्स को हमने देखा है, कहीं कहीं बार देखा है। उसके अलावा डिफेंस एग्जाम में भी वर्ड्स कई बार पूछे गए हैं, तो आप लोगों को याद रखना है इन दोनों वर्ड्स का मतलब होता है संदिग्ध या तो फिर अस्पष्ट। जो चीज़ डाउटफुल हो, अस्पष्ट हो, जिसे देख के समझ में ना आए क्या लिखा हुआ हो, उसे हम कहते हैं एम्बिगुअस या इक्विवोकल। इसे हम कभी-कभी ऐसा भी कॉन्टेक्स्ट में कह सकते हैं जिसका मतलब एक से ज़्यादा हो, something which have more than one possible interpretation. और इट नेक्स्ट है रिडल, सिंपल वर्ड है, सभी को पता ही होगा, बचपन में हम लोग पहेली सुझाने का काम करते थे, है कि नहीं। नेक्स्ट है कियोस, इसका मतलब होता है अव्यवस्था। क्या होता है भैया? अव्यवस्था। अव्यवस्था मतलब स्टेट ऑफ कंफ्यूजन, डिसऑर्डर, जहाँ पे सब कुछ कंफ्यूजन हो, क्लियर नहीं हो, लैक ऑफ ऑर्गेनाइजेशन हो, सारी चीज़ अस्त व्यस्त हो, उसे हम कहते हैं। Occult, very important word again. Occult का मतलब होता है गुप्त या तो फिर रहस्यमयी। क्या होता है? गुप्त या तो फिर रहस्यमयी। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड, रहस्यमयी, सीक्रेट, कोई चीज़ जो बहुत ज़्यादा सीक्रेटिव हो। क्रिप्टिक, आप लोगों ने क्रिप्टो करेंसी बीच में सुना होगा, काफ़ी ज़्यादा इसके रेट्स बढ़ रहे थे, फिर अब तो काफ़ी वैल्यू खत्म हो गई क्रिप्टो करेंसी की। क्रिप्टिक, क्रिप्टो करेंसी यहीं से वर्ड बन के आया है, इसका मतलब भी वही होता है क्या, रहस्यमय या फिर संदेह ये चीज़, ठीक है। तो वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड है। अनकैनी, अनकैनी वर्ड का मतलब होता है समथिंग विच इज अजीब, जो चीज़ क्या हो, अजीब हो या फिर अद्वितीय, है ना, अद्वितीय, इन दोनों कॉन्टेक्स्ट में हम इस वर्ड को यूज़ करते हैं uncanny, something which is strange और मिस्टीरियस। uh, कोई कोई सुपर नेचुरल थिंग के लिए भी आप बोल सकते हो, जो आपके अंडरस्टैंडिंग के बियॉन्ड हो, जिसे आप समझ ही ना पाओ, उसे हम कहते हैं क्या, अनकैनी। ऑलराइट, नेक्स्ट है फिनिक्स लाइक। फिनिक्स लाइक इसका मतलब भी क्या होता है, वो चीज़ रहस्यमय हो। मेज, आप लोगों ने देखा होगा मिरर मेज होती है, फिर हेरा फेरी में आप लोगों ने देखा था वो जो अक्षय कुमार वो पता नहीं विलन के साथ कुछ कुछ मिरर मेज में करते रहते, एक दूसरे के ऊपर टकराते रहते, गिरते रहते। तो मेज मतलब क्या होता है, भूल भुलैया भी आप हिंदी में कह सकते हैं, है ना। लेबिरिंथ, वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड, इसका मतलब भी यही होता है क्या, भूल भुलैया। नेक्स्ट वर्ड है बाइजेंटाइन। बाइजेंटाइन का मतलब होता है जो चीज़ जटिल हो। क्या हो भैया, जटिल हो, जिसे समझना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो, मतलब कुछ कोई चीज़ इतनी इंट्रिकेट और इतनी डिफिकल्ट हो कि उसे कोई समझ ही ना पाए, बहुत ज़्यादा गूंथी हुई। Conundrum, again very important word, कई बार एग्जाम में आया। कोनंड्रम वर्ड का मतलब भी क्या होता है, पहेली। क्या होता है भैया, पहेली। कोई ऐसी चीज़ जो आपके समझ के बाहर हो या उसे समझना क्या हो, डिफिकल्ट हो। रियूनिक, रियूनिक वर्ड का मतलब भी क्या होता है, जिसे समझना डिफिकल्ट हो। ये कुछ सिम्बॉल्स या लैंग्वेजेस के लिए यूज़ किया जाता है, कुछ ऐसे सिम्बॉल्स या कुछ ऐसी लैंग्वेजेस जो हमें समझ में ना आए।
एरी, एरी का मतलब होता है जो चीज़ अजीब हो। कैसी हो भैया? अजीब हो। Enigma, very very important word, very very important word, कई बार एग्जाम में आया है। Enigma again something which is very mysterious, puzzling और डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड, जिसे समझना बहुत ज़्यादा क्या हो, डिफिकल्ट हो। देख, कभी कभी आपने देखा होगा कोई इंसान रहता है, उसका व्यक्तित्व इतना अजीब होता है कि हम उसे समझ ही ना पाते हैं कि इंसान अच्छा है कि बुरा है, कैसा है। मतलब इसे आप किसी पर्सन के लिए भी यूज़ कर सकते हो कि his behaviour was very enigmatic. ठीक है, एग्जाम्पल देखो भाई, एग्जाम्पल में लिखा है the occult rituals were shrouded in mystery and secrecy. His uncanny ability to predict the future left people in awe. ओ भाई साहब, ये क्या कर रहे हैं भैया? रिवेंज ले रहे हैं। किससे रिवेंज ले रहे हैं भैया? बट ऑब्वियस जिन्होंने इनका काम बिगाड़ा होगा उनसे रिवेंज ले रहे, बदला ले रहे हैं। बदला लेना कैसे कहते तो है, वैसे अच्छी बात नहीं होती है ना, माफ़ कर देना चाहिए, फालतू ही किसी से क्यों बदला लेना। Eye for an eye makes the whole world blind, ये आपने सुना भी होगा, महात्मा गांधी जी ने कहा था। वो I hope आप इस चीज़ को फॉलो करते होंगे, है ना जी। तो हम लोग देख रहे हैं इससे रिलेटेड वर्ड्स, बदला, बदला से रिलेटेड कौन कौन से वर्ड्स हैं, प्रतिशोध से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वर्ड्स हम डिस्कस कर रहे हैं भाई। नेमेसिस, इसका मतलब होता है गॉडेस ऑफ रिवेंज, इसे आप ऐसे भी कह सकते हो, कोई ऐसी चीज़ जिसे नुकसान पहुंचाना बहुत ही ज़्यादा कठिन हो, मतलब कोई ऐसी चीज़ जिसने आपको तो नुकसान पहुंचा दिया हो बट आप उसे रिवर्ट में नुकसान ना पहुंचा पाओ, उसे हम कहते हैं। ये वर्ड एग्जाम में कई बार पूछा गया भैया। वैंडेटा, वैंडेटा का मतलब क्या होता है भैया? ब्लड फ्यूड। जब आपसी घर में क्या हो, झगड़ा हो, फैमिलीज के बीच भी मारकाट हो, जैसे आप लोगों ने महाभारत की स्टोरी सुनी होगी, उसमें जो भाई भाई थे उनके बीच में ही युद्ध हो गया था। वैंडेटा मतलब वही होता है शत्रुता, और किनके बीच में? परिवार के बीच में जो शत्रुता होती है ना, उसके लिए वर्ड यूज किया जाता है। वेंजियंस, वेंजियंस का मतलब होता है प्रतिशोध। प्रतिशोध मतलब अगेन वही किसी का बदला लेना, किसी ने आपसे कुछ करवा लिया हो, गलत काम कर लिया हो और आपको पनिशमेंट दो, उसे हम कहते हैं क्या? वेंजियंस। नेक्स्ट वर्ड है रिटेलिएट। रिटेलिएट का मतलब अगेन वही प्रतिक्रिया देना, प्रतिक्रिया देना किसी को, है ना। किसी ने जिस आपके साथ किया हो सेम एज it is आप उसके साथ भी करें, उसे हम कहते हैं रिटेलिएट। रिक्वाइट, रिक्वाइट मतलब ये एक पॉजिटिव वर्ड है, ये एक पॉजिटिव वर्ड है। इसका मतलब होता है जब आप रिपे करो काइंड में, मतलब किसी ने आपके साथ अच्छा किया था और आप वापस अगेन में उसका हेल्प कर दें। फॉर एग्जाम्पल, किसी को पैसों की ज़रूरत थी, आपने उनकी हेल्प कर दी, अब कुछ टाइम बाद आपको किसी चीज़ की ज़रूरत है तो उस पर्सन ने आपकी भी हेल्प कर दी, तो ये वर्ड एक पॉजिटिव है, पॉजिटिव कॉन्टेक्स्ट में इसे लिखिएगा आप। रेट्रीब्यूशन मतलब अगेन वही प्रतिशोध या फिर क्या करना, बदला लेना।
Reprisal again same word, प्रतिक्रिया करना। विंडिक्टिव, विंडिक्टिव का मतलब भी वही होता है प्रतिशोधी, वो इंसान जिसके अंदर बहुत ज़्यादा इच्छा होती हो किसी को मारने की या बदला लेने की। एग्जाम्पल देखिए भैया, vengeance, seeking vengeance he plotted to even the score with his rival. His vindictive actions only perpetuated the cycle of conflict. Uh, यहाँ पे जितने भी वर्ड्स ये स्टूडेंट्स दिख रहे हैं ना, ये सारे वर्ड्स के आपको एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे। अगेन कहाँ पे मिलेंगे? वो पीडीएफ में मिलेंगे। पीडीएफ कहाँ मिलेगी? तो पीडीएफ आपको मिलेगी रूट एप्लीकेशन और सीजीटी, इन दोनों में से आप जहाँ भी चाहे वहाँ पर english vocabulary सेक्शन में जाके पीडीएफ ढूंढोगे Vocabulary की तो आपको ईजिली मिल जाएगी। ठीक है भाई, अब हम लोग नेक्स्ट थीम देख लेते हैं। नेक्स्ट थीम आप लोगों की किससे रिलेटेड है? ग्रुप। अब ग्रुप जो होते हैं वो अलग-अलग तरीके के होते हैं। आपने देखा होगा जो फिशेस आपस में स्विम करती है उसके लिए ग्रुप होता है, लड़कियां आपस में बैठ के खुसर फुसर करती है उसके लिए अलग ग्रुप होता है, है ना। और जो लोग, उम, सेना वाले लोग होते हैं वो गुट में जाते हैं किसी से बदला लेने के लिए, लड़ाई करने के लिए। तो अलग-अलग तरीके के गुट होते हैं, तो उन समूह और गुट को हम समझने की कोशिश करेंगे भाई, है ना। फर्स्ट वर्ड आप लोगों के सामने यहाँ पे लिखा हुआ है कास्ट, या तो फिर क्या, कास्ट और ट्रूप। इनका मतलब क्या होता है भैया, तो ध्यान से देखो। तो ट्रूप का मतलब होता है ग्रुप ऑफ एक्टर्स। जब बहुत सारे एक्टर्स एक जगह पे बैठे हुए हो उसे हम क्या कहते हैं, कास्ट या फिर ट्रूप। नेक्स्ट वर्ड है फैलेंक्स। फैलेंक्स मतलब होता है ग्रुप ऑफ सोल्जर्स। सभी को पता है जब सोल्जर्स लड़ाई के लिए जाते हैं, ऑल्दो उसे आर्मी कहते हैं, लेकिन ये एक नया वर्ड है, याद रखना, हो सकता है आपको अपकमिंग एग्जाम में देखने को भी मिल जाए। Angler, person who catches fish. बहुत सारी मूवीज में आपने देखा होगा कुछ लोग इकट्ठे साथ में बैठे रहते हैं फिश को पकड़ने के लिए, वो जो एक कांटा रहता है ना, सबके हाथ में कांटे रहते हैं और वो बैठ के साथ में फिश पकड़ते हैं। उनका जो ग्रुप होता है ना उसे हम कहते हैं एंगलर। क्या कहते हैं भैया? एंगलर। सेक्ट क्या होता है भैया? सेक्ट का मतलब होता है रिलीजियस। क्या होता है भैया? रिलीजियस। नेक्स्ट देखते हैं बेवी, ग्रुप ऑफ वुमेन। याद रखना ये जो लड़कियों का ग्रुप यहाँ पे बना हुआ है या वुमेन के ग्रुप, उसको हम क्या कहते हैं? बेवी कहते हैं। कोहट, आर्म्ड बैंड्स ग्रुप, ये आर्मी वाले पर्सनल रहते हैं उनके लिए ये हम वर्ड यूज कर सकते हैं। कौन सा? कोटारी। कोटारी मतलब होता है group of people with shared interest और टेस्ट। मतलब ऐसे इंसान का ग्रुप जो आपस में सेम इंटरेस्ट रखते हो, उनका टेस्ट सेम हो, एक तरह की बातें करना उन्हें पसंद हो, एक तरीके का म्यूजिक पसंद हो, उस ग्रुप को हम क्या कहते हैं? कोटारी कहते हैं। Stand, frieze group, school and shoal, ये दोनों भैया कलेक्टिव नाउन है। इसका मतलब होता है लार्ज ग्रुप ऑफ फिश। जब फिश के समूह की बात होती है ना तो हम स्कूल या तो फिर शॉल यूज करते हैं। I hope आप लोगों को पता होगा, ये वर्ड हम लोगों ने देखा है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। स्मॉल ग्रुप ऑफ ब्रीज को कहते हैं।
Sorority, group of women for social welfare. आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारी लेडीज़ों के ग्रुप बने हुए रहते हैं, कभी वो मानवता की भलाई के लिए हो सकता है, तो मानवता की भलाई के लिए स्पेशली जो रूल बनाया जाता है उसे हम कहते हैं सोरोरिटी। नेक्स्ट है कैबल। कैबल का मतलब भी वही होता है क्या, कोई गुट। क्या होता है कैबल का मतलब भी? किसी चीज़ का गुट या तो फिर समूह। ये जनरली यूज़ किया जाता है जब आप किसी चीज़ के लिए क्या रख, रच रहे हो, षड्यंत्र या तो फिर कॉन्स्पिरेसी। जब आप किसी के लिए षड्यंत्र रचते हो, सीक्रेट प्लॉट रचते हो, उसके लिए वर्ड ये यूज़ किया जाता है। क्लिक, इसका मतलब होता है छोटा समूह। मतलब छोटा समूह मतलब किसी का भी हो सकता है, किसी का भी ग्रुप जो एक दूसरे के साथ रहना पसंद करते हो। ओके, ये वर्ड इंपॉर्टेंट है भैया, ये वर्ड पेपर में मैंने फर्स्ट टाइम देखा था, जुंटा। जुंटा का मतलब होता है जहाँ पर गवर्नमेंट रूल खत्म हो गया और उसकी जगह पे मिलिट्री वालों ने अपना क्या कर लिया हो, शासन रख लिया हो, तो उसे हम कहते हैं जुंटा। ठीक है, इंपॉर्टेंट वर्ड है, याद रखना। नेक्स्ट वर्ड है गिटोस। गिटोस का मतलब होता है एक ऐसी सिटी जो सोशल रीज़न या इकोनॉमिक रीज़न की वजह से आपस में जुड़ी हुई हो, उसे हम क्या कहते हैं, गिटोस कहते हैं। फैक्शन का मतलब अगेन वही दल या फिर गुट होता है। लॉबी, लॉबी का मतलब क्या होता है, वही ग्रुप ऑफ पीपल जो किसी पर्टिकुलर डिसीजन के लिए आपस में मिल रहे हो। स्प्लिंटर पीस ऑफ वुड को कहते हैं। चल एग्जाम्पल देख लो। जैसे इधर फर्स्ट एग्जाम्पल लिखा है, she joined a cohort of like minded individuals to work on the project. उसने क्या किया भैया, लाइक माइंडेड पीपल्स का ग्रुप ज्वाइन किया प्रोजेक्ट के। She felt excluded from the clique that dominated the social. तो लास्ट थीम आप लोगों के सामने है, लूट, किल, डिस्ट्रॉय, रॉबरी। अब लूट पार्ट से रिलेटेड कौन कौन से इंपॉर्टेंट वर्ड्स है वो हम आप लोगों को बता रहे हैं भैया। स्पॉइल्स, स्पॉइल्स का मतलब क्या होता है भैया? स्पॉइल्स का मतलब होता है material of loot, that means लूट का सामान। आपने देखा होगा कि कुछ लोग ना बहुत सस्ता सस्ता सामान बेचते सड़क के किनारे। अब सस्ता सामान कैसे बेच पाते? बट ऑब्वियस कहीं ना कहीं से लूट के आते होंगे वो, कभी उन्होंने ट्रक व्रक लूट लिया होगी या कुछ भी लूट लिया होगा, सस्ते में सामान बेचते हैं। तो स्पॉइल्स का मतलब वही होता है लूट का सामान। स्पॉइल का मतलब होता है टू डैमेज या टू जीरो, मतलब किसी भी चीज़ को क्या पहुंचाना, नुकसान पहुंचाना, डैमेज पहुंचाना है, किसी चीज़ को हार्म पहुंचाना, उसे हम कहते हैं। ठीक है, और एज अ नाउन भी हम इसे यूज़ करते हैं। स्पॉइल को एज अ वर्ब भी यूज़ किया जाता है और नाउन भी। तो जब वर्ब की तरह यूज़ करते हैं तब तो मतलब होता है किसी चीज़ को नुकसान पहुंचाना, और जब आप नाउन की तरह यूज़ करते हो तो इसका मतलब होता है something which is no longer usable, मतलब कोई चीज़ पहले तो यूज़ में थी बट अब यूज़ में नहीं हो, उसके लिए हम ये वर्ड यूज़ करते हैं। Ravage, very very important word, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। रैवेज वर्ड एग्जाम में कई बार पूछा गया, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को नष्ट करना, हानि पहुंचाना, डिस्ट्रॉय करना। Raid for a sudden attack, एकदम से आक्रमण करना, उसके लिए वर्ड यूज़ किया जाता है।
ओके, नेक्स्ट वर्ड है डेप्रीडेशन। इसका मतलब भी वही होता है क्या, लूट मार मचाना या फिर ठगी करना। लूट मार मचाना या फिर ठगी करना। जैसे आप लोगों ने देखा होगा अफगानिस्तान में भी आज से कुछ टाइम पहले डेप्रीडेशन हुआ था, लूट मार मचा दी थी उन्होंने, ठगी कर ली थी। ओके, नेक्स्ट वर्ड है मॉरेट। मॉरेट का मतलब होता है घेराबंदी करना। क्या होता है भैया? घेराबंदी करना। मतलब जब आप किसी चीज़ को ढूंढने के लिए आसपास ढूंढो और वहाँ पे क्या कर लो, घेराबंदी कर लो। आप लोगों ने देखा भी होगा पुलिस सेंसिटिव एरियाज में क्या कर लेती है, मॉरेट कर लेती है, दैट मीन्स घेराबंदी कर लेती है। प्लंडर, ये वर्ड भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है, इसका मतलब भी वही होता है लूटमार मचाना। स्पॉइल, बर्बाद करना, किसी चीज़ को खराब करना। पाइलेज, पाइलेज वर्ड भी एग्जाम में पूछा गया है, very very important word for our upcoming examination. Pillage word का मतलब भी वही होता है violent disturbance, violent disturbance. Example देख लो, the invaders looted and plundered the ancient city leaving it in ruins. The marauders pillaged the village, leaving the residents in a state of despair. So that's it, dear students. Uh, हम लोगों ने टोटल कितने वर्ड्स कवर कर लिए हैं? हम लोगों ने आज की क्लास में काफ़ी सारे वर्ड्स कवर कर लिए हैं, फाइव थीम्स हम लोगों ने डिस्कस कर ली है। तो आई होप आपको आज का सेशन अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट आप लोगों को बता दें, कोई ऐसा स्टूडेंट है जिन्होंने हमारा इंग्लिश का बैच अभी तक नहीं परचेस किया है तो इस बैच के फीचर्स हम आपको बता देते हैं। रिकॉर्डेड क्लासेस आपको यहाँ मिलेगी, स्टडी मटेरियल मिलेगा, मॉक टेस्ट मिलेगा और एक साल की वैलिडिटी भी रहेगी। कुछ भी डाउट है तो आप इस कॉन्टैक्ट नंबर पे कॉल करके पूछ सकते हैं। जिस भी एग्ज़ाम में इंग्लिश पूछा जाता है ये कोर्स उन सभी एग्ज़ाम के लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। मिलेगा कहाँ? तो रूट एप्लीकेशन आप लोगों को डाउनलोड करना है। हमने खुद एसएससी सीजीएल क्वालिफाइड किया है तो बहुत ही सिंप्लीफाइड वे में मैंने आपको पढ़ाने की कोशिश की है, चाहे वो ग्रामर हो, Vocabulary हो, कंप्रीहेंशन हो, सारी चीज़ें मैंने आपको यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करा रखी है। तो एक बार ज़रूर से आप इस कोर्स को परचेस कीजिए। और सेकंड एसएससी टारगेट बैच भी है जिसमें आपको maths, reasoning, English, GS, GK का कॉम्बो मिल जाएगा, सेम ऑन रूट एप्लीकेशन। तो जल्दी मिलेंगे नए वीडियो में। सभी को गुड बाय, जय हिंद। वीडियो को लाइक करके जाइएगा और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो कर लीजिएगा। तो शुभ रात्रि, गुड बाय।